अफजलगढ़ में हाईवे स्थित रेहड़ के अंगदपुर बस स्टैंड पर सामने से आ रहे वाहन को बचाने के प्रयास में अनियंत्रित वाहन की हाईवे से गुजर रही दो कारों से भिड़ंत हो गई। हादसे में दोनों कार सवार सभी लोग घायल हो गए। मौके पर पहुंची पुलिस ने घायलों को तत्काल निजी चिकित्सालय में भर्ती कराया। दरअसल रुद्रपुर उत्तराखंड के एलायंस कॉलोनी निवासी गुरुबख्श सिंह इनोवा कार से परिवार के साथ देहरादून जा रहे थे। इसी दौरान राष्ट्रीय राजमार्ग चौहत्तर पर अंगदपुर बस स्टैंड चौराहे पर गांव अंगदपुर से अचानक तेजी गति आई एक ई रिक्शा को बचाने के प्रयास में इनोवा कार सामने से आ रही खुशहालपुर अफजलगढ़ से काशीपुर जा रही फोर्ड कार आपस में टकरा गई। फोर्ड कार में सवार निशान सिंह पुत्र सुब्बा सिंह की पत्नी रजविंद्र कौर, पुत्री मनरीत कौर, पुत्र उपतेज सिंह निवासी गण खालसा फार्म, गांव खुशहालपुर थाना अफजलगढ़ व सुसराज कौर, पत्नी जसवीर सिंह, हरविंद्र सिंह पुत्र जसवीर सिंह निवासी गादला फार्म, थाना रेहड़ घायल हो गए। उधर इनोवा कार सवार भी चारों लोग गुरुबख्श सिंह, रणजीत कौर, उपजीत कौर व चालक संजय घायल हो गए। मौके पर पहुंची पुलिस ने दुर्घटनाग्रस्त वाहनों को हाईवे से हटाकर यातायात सुचारू कराते हुए घायलों को तत्काल काशीपुर स्थित निजी चिकित्सालय में भर्ती कराया, जहां घायल उपतेज सिंह व सुसराज कौर की हालत नाजुक बताई जा रही है। प्रभारी निरीक्षक धीरज सिंह का कहना है, वाहन चालकों से तहरीर प्राप्त कर आवश्यक कार्रवाई की जाएगी। अफजलगढ़ से मनोज गहलोत की रिपोर्ट।